अगर मेरी वीडियोस पसंद आई तेक लाइक दे देना और हो सके तो मेरी चैनेल को सास्काइब करके बेल आइकोन को ज़रूर दबाना ताके आने वला हर वीडियो सब चे पहले पोस्ट पर आपके मुबाइल की स्क्रीन पर असलाम अलाईकुम जी कैसी है मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमली इक्षाला आप लोग ठीक होंगे अलहमदलिले में भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ यह मेरी जो टमाटर की पोदे थे यह आगे से काट के दे दिया था और नीचे चे फीर से पत्ते निकल कर दुबारा फुल लग गई है अचा जी में आ गई है यह तीन बजी की वक्त है पहले में सहरी की तयारी कर लोंगी फीर में इत्तारी की तयारी कर लोंगी जी तो आप लुग कैसी करती हो प्लीज कमेंट करके बताईए अच्छा में पहले सेहरी के लिए एक प्रॉन बनाऊंगी ज्यादा करके प्यास को डाल दिया और दो खाने की चमस ओयल शाय एड़ किया जी तो प्यास तेल और जीरा को मिक्स करके में धाग दिया और थोरी सी नरम होने के बात अभी में नमक को शामिल कर दूंगी और नमक आप आपकी टेस्ट की मताबिक शामिल कीजिए जब मैं कभी भी प्रॉन को सब्जी यों से नहीं खाती हूँ और मेरी घरवालों को भी ही प्यास के साथ भून के खाती हूँ और में प्रॉन को सामिल कर दिया और मेरी हभी के तब प्रॉन की हर सब्जी पसंद है यह बड़ी शाक से खाती है तो में प्रॉन और प्यास को मिक्स करके और थोरी समय धाग के दब दूंगी अजब में ज्यादा करके हरी मिच्ची को दाल दिया क्योंकि मुझे लाल मिच्च को थोड़ी सी एड़ करना है जब जी हो रही है तो मैं आप लोगों से क्राय मांगती हूँ अजब मैं जितना हो सके कोशिश करती हूँ मैं स्पीट से बोलू लेकिन जब मैं बहुए सबर क करती हूँ तब इतना स्पीड यहां से आगे तक मेरी स्पीड नहीं होती है तो मेरी कोशिश होता है मैं स्पीड से भवाय सबर दू लेकिन मुझे और ही होता है अचा दो चार लोग ने मुझे बला है आप इतनी धीरे-धीरे बोलती हूँ मैं क्या करो मुझे जितना हो सकत करती है मैं उतना कोशिश जरूर करती हूं और लोग कहते हैं ना दिल से आपको कोई बात हो किसी को प्यार करती हो तो इसकी खुबिया नहीं नजर आती है तो मेरी कहना यह है अगर आप मुझे पसंद करती हो तो मैं धीरे बोलती हूँ या स्पीड से बोलती हूँ उससे आपका कोई मतलब नहीं होना चाहिए मैं क्या करती हूं मेरी काम आपको पसंद आती है या मुझे आप लोग कोई शीक मिलता है वही मतलब होना चाहिए आप लोगों को तो प्लीस आप लोग कमेंड करके बताइए मैं मुझे माप करना में और स्पीड नहीं कहती हूं मुझे मनें हर बड़ी हो जाती है कि में दिल में तकली भोता है क्यत्य और अत्या यसे मेरी परउं जो है वह वह ज़ुआ है और मसला में थोरी इसी में हल्दी पावडर न धनिया पावडर और बिलकल थोरी Anal mix पावड़ को एच किया और अच्छी से मीक्स करके थोड़ी सी पानी शामिल करके मैं भनाई करके रख दिया था ताकि उसे मैं छहिरी की बग और थोड़ा पकाना है मुझे और मैंने और फीश करी बना रही हूं ये आलू से बनाऊंगी तक आसे Sakra पाई और ये है एक फीश्की बठता जो रेख चतनी कहती हूं । तो तो मैं यह हमेशा बनाती हूँ अच्छा लगता है अच्छा आपको फीश की वो चातनी की रेसिपी को भी चाहिए तो प्लीज बताईएगा मैं कोशिश करूँगी देने के लिए और आप तो आपको लोगों तो पता है मैं हर बब हर तरीका सिखाना बनाती हूँ तो आज फीश और आलू को मैं एक सद भुनाई कर रही हूँ और अभी फीश को उठाके आलू को और थोरी सी ज्यादा भुनाई करना है मुझे और यह बच्चे के लिए और आलू तो यह नहीं खाती है जी तो मैं अच्छा मैं आपको एक बात कहती हूँ आप ओइल के जाड होता है वो किसी ना किसी में कार्टून में रखती हूँ ताकि में यह एक चीज हर बक्त यूज़ करूं मुझे पसंद नहीं तो मैं हर 15 दिन में इसको चैंस करते रहती हूँ तकि मेरी जो रेक है वो गंदा ना हो और मुझे ज्यादा तकलिप करना ना पड़े अचा पिछले शौट वीडियो में आप लोग धेर सरा प्यार किया था और आगे और भी करी है अभी और भी वह अच्छे से वास्टम आ रही है तो मुझे आप लोगों को थेंक्यू कहना करना है नहीं जी अच्छा ठेंक्यू कहके आप लोगों को मैं धूनी करना चाहती हूं और मेरी फ्रीज जो ही यह सेंसंग कुंपानी का है अग्यान फ्रीज है कॉंबाटिबल इसलिए है डीप फ्रीज जो ए उससे में कभी भी डीप फ्रीज हिसाब से यूज़ कर सकती हू नहीं तुम्हें नॉर्मिल फ्रीज बना की उसकर सकती हो और यह बहुत अच्छे क्वाली के दिए बहुत अच्छे और यहां जो एक प्लेट लगा है यह कारेंट की हो अंदर जो फांक्शन है यह कंट्रोल करता है कब भी फ्रीज को नॉर्मिल रेंच यह पकर रखती है और यहारी बटन होता है और दोर में उपैंट में होती है जी तो मैं आगी हो इफ्तारी के त्यारी कर रही है थोरी सी कले चने भुनाई करना है थोरी सी मीट थोरी सी प्लाव और थोड़ा पकड़ा के लिए में मैं डाल चावल लसन अद्रग हड़ी मीच्छी प्यास को एक सब मीक्स करके रख दी थुई और ये तैयारी में दो घंटे पहले करके रखती हो तक कि जब मैं खाना बनाओ एक तरफ खाना बनाती हो एक तैयारी करते हो ऐसे मुझे बिल्कुल नहीं होती है आज भी नहीं मैं ब्लोग बनाती हूँ इसलिए नहीं मैं शुरू से जहां तक मुझे याद है तब से मैं ऐसे करके खाना बनाती हूँ कि जी तो मैं आज इपतनी के कोई रेसिपी नहीं देंगी आदिवंगी में एक रिसिपी दोंगी वह एक डिंक बनाती हूँ मैं कैसे उपर डिंक बनाती हूँ तो आगे आप लोग देखते रही है और आज पुलव में थोरी सी घी भी यात करना है मुझे जी तो आप लोग देखती रहिए और आप लोग इस तरह से काम क्या करती है दिन भर की काम कैसे करती है प्लेज जनाएए अच्छा आज इपतरी में मुझे एक डिफ्रेंट चीज बनाना है और वह है पालग जो होता है पालग को मैं पहले नमप पानी से मिला के रख दिया था अदा घंटा और फिर बॉयल करके थंदा पानी से में वाश करके सोट दी थी उसे मुझे एक डिफ्रेंट तरीका से बना क्षाना है और मैं आपको तो पता है मैं सेहरी में सावल नहीं करते हो तो कीवर को सावल खता आ हूं तो मुझे आज ईपतरकी बपती खाना है एइसे काले सेने के साथ या पकरी के साथ अश्या में वाइल करके रख दिया था ताकि आपको बता है पलक में थोड़ी सी करवा एक्षेंट आती है जो मुझे पसंद नहीं तो मैं क्या-क्या पालक को थोड़ी सी काले सने के और थोरी सी जीरा को ज्यादा करके डाल के और थोरी सी हल्दी पाउडर थोरी सी नमक थोरी सी शुखी लाल मीच एड करके मैं भुनाय करना है मुझे और थोर आधा उठाके में दरग दिया था फ्रीज में अच्छा जी में जो डूंक बनाती हूं यह अबन ना कोफी इंडे मिल चुगर नवक इसके साथी मिला के बनाती हम थो मुझे जहां तक याद है मैं किसी को कोफी मिलाते नहीं देखती हूँ वह बनाना मिल्क शेक ही बनाती है लेकिन मुझे एक साथी इन वन बनाना है पोल कोफी भी है बनाना मिल्क शेक भी है और हेल्दी ड्रिंग भी है तो आप लोगों को केसी लगी बताईएगा ज़रूर और हो सके तो मैं साथ ही रही है आप लोग अच्छा यह जिंक में और मेरी बेटी खाऊंगी और घरवलों को बाकी किसी को पसंद नहीं है तो उनके लिए निम्बुक का सर्वत ही क्या भी और हो सके तो मेरे वीडियो को लाइक करना वाच करना और बेल आइकन को दबाना और मेरी जो गलती है मेरी जो खुबिया है वो अलग करके एक साथ में रखके मेरे साथ ही रहना ठीके तो इतर की वक्त हो गई है आजन शाहिद हो गई तो बिस्मिल्ला करके में पहले खेजो को खाऊंगी ठीके और हो सके तो मेरे वीडियो को लाइक दे देना और मेरी जो आने वाला वीडियो से वह आपको वाच करना है तो आज के लिए इतना कप खीड से कभी भी दुबारा नई व्लग के सताओं अच्छा आप लोगों को बताना है मेरे आज की वीडियों कैसे लगे और मेरे सिंफल सी इपतारी कैसे लगे आपको और ये जो हेल्दी ड्रिंग है ये आपको हेल्दी लगा या नहीं लगा प्लीज कमन करके बताइए और तब तक के लिए बाई-बाई आलाहिपी स्टेक क्यार